अच्छी बीविया ना ही शॉपिंग के लिए बोलती है, ना ही घूमने के लिए बोलती है, ना ही तंग करती है, ना ही शब करती है, ना ही हर बात पे कॉल करती है और ना ही इस दुनिया में पाई जाती है हिंदी हमारी मात्र भाषा है इसे पित्र भाषा क्यों नहीं कहते क्योंकि माता जी निफिता जी को कभी बोलने का मोका ही नहीं दिया का सूरज की भी बीबी होती कम से कम उसे थोड़ा कंट्रोल में तो रखती दमाज जी आप सराब पीते आज तक नहीं बताएं तोहरो बेटी तक खून पीती है तू बताएं का अच्छे नू बताओ वह कुण सी चीज से जब तुम रोज तो देख सकते हो पर तोड़ नहीं सकते मैं नहीं बताऊंगा बोलो ना प्लीज तेरा मूँ हलो सासू मा हाँ दमाज जी आपके बैटी में तो दिमाज नाम का कोई चीजी नहीं है दमाज जी आपके तो उनका हाथ मांगा था दिमाज के तो कोई बात नहीं करी थी तो दिमाज का फिरिज में रखा हुआ है पुछा पता है तुमको तुमसे शादी करके न मुझे बहुत फाइदा हुआ अच्छा क्या फाइदा हुआ जो नर्क में सजा मिलती है न उट तो मुझे यहाँ ही मिल गई न सुनो जी आज मेरी तबियत कुछ खराब सी लग रही है आरे यार मैं तो सूच रहा था आज बाहर खाना खाने चलेंगे अरे मैं तो मजाक कर रही थी बेटी क्यों मार रही हो बेचारे को कोई बेचारा नहीं है इन्हें फोन किया था मैंने और एक लड़की बोली जिस वेकती से आप संपर्क करना चाते हैं वह अभी बेस्ट है बता कौन है ओ लड़की बेवी मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ सच्ची बहुत प्यार करता हूँ तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ मैंने तुम्हार ले डायमेंड रिंग भी लिया उपता है दिखा अरे भाभी जी आप कल जब मंदिर गए थे मैंने सुना आप अपने पती को अगले जनम में वापस मांग रहे थे आप तो उनसे इता लड़ते हो फिर भी अरे मैंने इस जनम में उनको इता ठोक पीट के सुधा रहा है अब अपना तयार किया हो वा रेडिमेट माल में किसी और चूड़ेल के लिए क्यों छोड़ू क्या जनू जब तुम देशी पीते हो तो पाड़ो कहते हो जब तुम बेर पीते हो तो डालिक कहते हो फिर आप चूरेल क्यों क्योंकि आज स्प्राइट पिया है जनू सीधी बात नो बक्वास ममा मैं इतना बड़ा कब होंगा कि आप से बेना पूछे ही करिजा सको बेटा इतना बड़ा तो तेरा बाप भी नहीं हुआ है अगर कोई लड़की आपके मैसेज के रिपलाई न दे तो यह मस समझे कि वो कहीं घूमने गई है और मोबाइल घर पर रखके गई है हो सकता है बेचारी बारतन माज रही हो साधी करने के बाद और मोबाइल लेने के बाद एक ही अफसोस लगता है उकाची किसला कुछ दिन और रुख जाते तो अच्छा मोडल मिल जाता अच्छी यह चाननी है नमस हमारी बेटी हमारी मतलब मेरी है यह हम सोच रहे थे हम तो बहुत दिनों से शिकार पर गई नहीं तो यह बंदू किसने चला डाली जी मजाग था अच्छी कौन सी चीज है जो साधी से पहले किसी की भी हो सकती है लेकिन साधी के बाद सिरफ पती की होती है पत्नी की नहीं किया गलती है तूल तूज यह बताओ कि तुमने मुझे में ऐसा क्या देखा कुछ भी नहीं बस बचपन सी शौक थे के बड़े पंगेलूं ह्खखखखखखखखखखखझ vast अग दो हो एक जो हो इजब आर नर न